हम हमारी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं पर किस हद तक जाना सही है हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी सेरेनिटी ये 2019 की एक थ्रिलर ड्रामा मूवी है ये इसी थीम को एक्स्प्लोर करती है एक फिशर मैन की एक्स वाइब उसके पास आती है उसे हल्प मांगती है उसे हल्प करने के लिए एक किस हद तक जाएगा ये इस मूवी की स्टोरी लाइन है इस मूवी का एक्चुल कंसेप्ट ये एक अलग लेवल का है जो आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता चलेगा इसके एंडिंग भी ट्विस्टेड है तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आपसे बज़र रिक्वेस्ट करना चाहता हो उसकी बोड़ पर उसका एक फ्रेंड भी काम करता है जिसका नामे ड्यूक ये हमेशा टूना फिश की फिशिंग करते है इनका आइलेंड जिसका नामे प्लेमद इस पर जो भी टूरिस्ट आते है वो हमेशा इनने पैसे देते हैं फिशिंग करने के लिए आज भी ऐसे ही फिशिंग करने के लिए आये हुए थे इन्होंने बेट डाली और बेकर को एक बड़ा सा टूना मिला बेकर रियलाइस करता है जिस फिश को वो बहुत टाइम से ढूनने की कोशिश कर रहा था यह वही फिश है एक बहुत बड़ा टूना फिश जो हमेशा बेकर के हाथ से निकल जाता है उसकी जित थी इसे तो वो पकड करी रहेगा एकॉर्डिंग डूरूल्स इसे अब अपने टूरिस्ट को फिशिंग का रोड देना चाहिए था पर इस फिश को पकडने के लिए वो खुद अपसेस्ट है टूरिस्ट इस पर बहुत गुसा हो गए उसे और ओड ले रहे थे पर बेकर उन्हें चाकु दिखाता है और शान रहने के लिए कहता है पूरे दिन तक बेकर ने इसी फिश को पकड कर रखा फाइनली इस फिश को मारने वाला था पर फिर से फिश उसके हाथ से निकल गया टूरिस्ट बहुत ही गुसा थे और इस ट्रिप के लिए उन्हें पैसे नहीं देंगे बेकर के फ्रेंड डूर्ट को पैसो के जरूरत है क्योंकि उसके ग्रैंड डॉर्टर यूनिवर्सिटी में पढ़ती है बेकर हमेशा इस तरह से कुछ ना कुछ तो करता रहता है तो इस वज़े से वो ब्रोक हो चुका है इन्होंने शीप में जो पेट्रोल डाला था उसके भी पैसे वापस नहीं आये बेकर डूक से कहता है कि तुम्हारे पैसे में वापस कर दूँगा बेकर डूक को इस देकी वी पैसे दे नहीं पाया इसके बाद बेकर को हम डायन के साथ इंटिमेट होता देख सकते है डायन का हस्बन उसके साथ नहीं है उसका बेटा भी एक अलग सिटी में काम करता है इसे वज़े से बेकर और डायन में अफेर है बेकर को बैसे कोई ज़रूत थी तो डायन ने उसे हेल्प की बेकर यहाँ डायन को उसके बेटी के बारे में पुछता है डायन के बेटी को भी सही से फीशिंग करना आता है बेकर को लगता है कि अगर वो डायन के बेटी को फीशिंग के लिए लेकर गया तो शायद इक गूड लग होगा अब अपने friend Duke को वो फेसे fishing के लिए नहीं ले जा सकता क्योंकि सही से उसे pay नहीं कर पाता Dan के पास एक cat थी जो गुम हो जुगी थी वो Baker को कहती है कि प्लीज मुझे ओ cat ढून कर दो इसके बाद वो बार में आया यहां इस island पर हर आदमे को हर एक चीज पता होती है इसके बीचे का reason हमें आगे पता चलेगा बार टेंडर को भी यह पता था तो उससे कहता है कि अगर तुम इस fish से इतने obsessed हो तो तुम उसका नाम क्यों नहीं रख दिया Baker कहता है उसका नाम justice है रात में Baker Duke के बास आया उसने उसे pay कर दिया और कहा कल फिर से मेरे साथ आना वो फिर से उस fish को ढूणने की कोशिश करने वाला है Baker रात में घर आकर फिर से ट्रंक हो गया उसे अपने बेटी की याद आई उसके साथ fishing करने की memories वो याद करता है अगले दिन वो ड्यूक के साथ fishing पर गया पुरा दिन उसने वेट किया पर फिर भी उसे वो टूना नहीं मिला वापस आने के बाद वो ड्यूक से कहता है तुम मेरे लिए bad luck हो तुम्हारे bad luck की वज़े से तुम्हारे wife भी मर गई उसने जान बोच कर ड्यूक को hurt किया ताकि वो उसके साथ काम ना करे एक अच्छी से job ढून ले जिससे वो अपनी granddaughter के लिए पैसे भीच सकता है रात में जब baker बार में था तो उसके पास Karen आई Karen उसकी ex-wife उससे कहती है कही अकेले में मुझे तुमसे बात करनी है तुम सही थे और में गलत इनकी बातों से हमें पता चलता है ये बेकर पहले आर्मे में था Karen के साथ जब उसका divorce हुआ उसके बाद वो खायब हो चुका था इस island पर भी वो एक अलग नाम से रह रहा है ये जब अकेले थे तो Karen उससे कहती है मेरा husband मुझे बहुत मारता है वो पहले से violent था पर अब वो एक अलग liver पर जा चुका है बेकर बोचता है मेरे बेटे Patrick का क्या Karen कहती है वो हमेशे अपने रूम में computer game ही खेलता रहता है उसकी डीचर कहती है को बहुत ही talented है Karen नहीं चाहती उसका husband Frank उसके बेटे को भी hurt करे इसी वज़े से उसे help मांग रही थी वो कहती है कल में मेरे husband के साथ तुम्हारे boat पर fishing पर चलूँगी वो ही सी में हम इसे मार डालेंगे इस काम के लिए उसे 10 million dollars देने वाली है बेकर ने इसके लिए उसे मना कर दिया जब Karen चली की तो बेकर को ढूंते ढूंते एक suit में का आदमी आया हुआ था इसका नाम है Reid Reid अपनी watch देखता है और उसे timing जड़ा off लगती है क्योंकि बेकर उसके हाथ से निकल गया था आज रात बेकर ने अलग fish की fishing की उसे अच्छे से पैसे मिलके जब वो घर आया तो अपनी cat ढूंडे ढूंडे डायन उसके घर आई थी वो उसे बुशती है कल राज जिसके तुम साथ थे वो बहुत ही beautiful है एक दो दिनों में उसका husband भी आने वाला है वेकर कहता है मैं उन्हें fishing पर नहीं लेकर जाऊंगा वो डायन से बात नहीं करता है वो अख लीव से पानी में जम करता है उसे पानी में हमेशा अपने बेटे का presence महसुस होता है उसमें और उसके बेटे में कुछ ना कुछ तो connection है जो इतने दूर होने के बाद भी वो एक दूसरे का presence महसुस करते है इसके बाद केरन का husband Frank ये भी island पर पहुँच गया केरन उसे जल्दी expect नहीं कर रही थी पर उसे मिलने के लिए एक दिन पहले वो आ चुका था आने के बाद तुरंद वो केरन के साथ intimate होना चाहता था उसने उसे अंड्रेस किया वो नोटिस करता है केरन की body पर एक mark है वो इसके बारे में उसे पूछता है केरन को इसका reason पता नहीं था इसके बाद उसने एक घंडे तक अपनी बेल्ड से उसे बहुत मारा नेक सिन में बेकर फिशिंग के लिए जब हूप स्पाय कर रहा था तब वहाँ के लेट उसे बताती है केरन का हस्बन वापस आ चुका है उसने उसे एक घंडे तक बहुत मारा जैसे के मैं बताया गया है कि इस ताउन में हर आदमे को हर चीज़ पता होती है इस वज़े से इस ओनर को भी पता था केरन को उसके हस्बन ने मारा है बेकर ने कुछ भी नहीं का और वहाँ से चला गया वो जब बोट पर था तो उसके पास केरन और फ्रैंक आया फ्रैंक कहता है कि मेरी वाइब बता रही थी लिए तुम मुझे फीशिंग पर नहीं लेकर जाने वाले बेकर कहता है मैंने कुछ वाइलेशन्स के यह थे इस वजए से मैं किसी को भी अकेले बोट पर नहीं लेकर जा सकता फ्राइंक ने कहा इस island पर कोई भी rule नहीं है वो अमीर है तुकिसी को भी manopulate कर सकता है बेकर फिर भी इसके लिए मना कर रहा था फ्राइंक केहता है कल तुम आओ या नाओ साथ बजे में तुम्हारे यहाँ वेट करूंगा तुम्हें दिखा दूंगा कि पेसों की पावर क्या होती है बेकर अपने फीज सेल करने के लिए आया हुआ था वहाँ का आदमी उसे कहता है तुम्हें कोई ढून रहा था यहाँ वही सूट वाले आदमी रीड की बात हो रही थी नेकसिन में हम देखते हैं कि बेकर अभी अभी टायन के साथ इंटिमेट हुआ टायन बेकर से कहती है कि तुम बहुत ही जेंडल हो कभी भी किसी को हर्ट नहीं कर सकते है जब भी मेरी कैट गुम हो जाती है तुम मुझे हेल्प करते हो मुझे लगता है तुम्हें केरन को हेल्प करनी चाहिए बेकर का फिर भी फ्रैंक को मारने का कोई भी प्लान नहीं था अगली सुबा ड्यूक उसके पास आता है वो उसे कहता है कि मैंने बोट पर सुना फ्रैंक तुम्हें उसे ले जाने का 10,000 डॉलर्स देने वाला है मुझे बेसो की जरूरत है हम दोनों मिलकर उसे ले कर जा सकते है बेकर कहता है तुम्हारा लग खराब है ड्यूक कहता है कि मुझे पता है मेरा सोचकरी तुमने मुझे हर्ट किया था बेकर फिर ड्यूक के लिए मान गया यहावर वो लैंड के उपर एक बर्ड देखता है जो हमेशा सी के उपर ही उड़ता है यह बहुत याजीब था जैसे कि वो बेकर को सी में चलने के लिए बुला रहा था क्यारन बेकर को समझाने के लिए फिर से उसके पास आए बेकर कहता है वैसे अब तुम्हें फिशिंग लेकर जाओंगा यह तुम्हारे हस्बन को नहीं मारने वाला क्यारन कहती है Frank मुझे और शायद हमारे बेटे को भी मारेगा क्या है सही होगा मुझे पता है कि तुम दोनों में connection है हमारा बेटा तुम्हें computer screen से देख सकता है इसके बाद हम देखते हैं कि directly fishing पर आय हुए है fishing पर Frank Baker से पुछता है इस town में कुछ call girls है क्या उनके बारे में तुम्हें पता है क्या उनका address तुम मुझे दे सकते हो Baker ने इसके लिए मना कर दिया उसे पूछता है कि तुम्हारा कोई बेटा है Frank कहता है कि मैरा एक staff son है वो हमेशा अपने computer पर ही लगा रहता है मैंने एक दिन उसे पूछा कि दिन भर तुम यही क्यों कर दे रहता है तुम्हें कुछ अलग चीज़ करनी चाहिए उसने मुझे कहा कि अगर मैं games नहीं खेलूँगा तो तुम्हें मार डालूँगा Frank कहता है एक दिन मैं ही उसे मार डालने वाला हूँ इस पर बेकर को बहुत जादा गुस्सा आ गया वो उसे मार डालने वाला था तभी इन्होंने एक बड़ा सा shark catch किया एक catch करकर face से वापस आते है Frank को actual में एक टुना fish catch करना है तो इस वज़े से कल वो face से fishing के लिए आएगा बोट पर जो भी हुआ यह सब ड्यूक ने सुना था उसे पता चल गया कि इनमें कुछ ना कुछ तो connection है वो रात में बेकर से बात करता है बेकर उसे सब कुछ situation समझा देता है ड्यूक ने कहा कि तुम किसी को मार नहीं सकते तुम दिल के अच्छे आदमी हो यह करना बहुत गलत होगा फ्रैंक बेकर के बेटे को हट कर सकता है तब उसने डिसाइड किया है कि वो फ्रैंक को मारने वाला है वो ड्यूक को कल उसके साथ आने के लिए मना करता है बेकर जब उन्हें बोट पर था तो उसके पास कैरन आई कैरन उसे एक रिंग दिखाती है कहती है इसी रिंग से तुमने मुझे प्रपोस किया था बेकर गराज में काम करता था एक गाड़ी के पार्ट से उसने रिंग निकाली और यही कैरन को दी थी वो गहती है हमारे बीज जो भी हुआ था यह सब कुछ चीज़े मुझे याद है एक बीज के नीचे हम फर्स टाइम इंटिमेट हुए थे उसके साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रही थी बेकर कहता है तुमने मुझे दोका दिया है लोग बदलते नहीं कैरन ने उसे दोका दिया इसका रेजन ये भी था कि बेकर जब अपनी डूटी से वापस आया तो बहुत ये डिस्टब था वो कैरन पर ध्यान नहीं देता था कैरन कहती है कि मुझे गलती हुई है तुमने अभी अभी कहा कि लोग चेंज नहीं होते उस रात बीज के पास जो लड़की थी मैं आज भी वही लड़की हूँ वो उसके पास आये तो बेकर ने उसे किस कर लिया ये दोनों यहाँ पर इंटिमेट हो जाते है कैरन के बॉड़ी पर फ्रैंक के मारने की निशान भी थे इंटिमेट होने के बाद कैरन उसे कहती है क्या कल तुम उसे मार दोगे बेकर कहता है कि हाँ पर हम दोनों की रिलेशनशिप हम कंटिनूर नहीं करेंगे कैरन इसके लिए मां जाती है क्योंकि सिर्फ उसके बेटे को बचाना उसके लिए इंपोर्टन है बेकर जब घर पर आया तो रिड उसका बाहर ही वेट कर रहा था उसे कहता है तुम कल जो करने वाले हो इसके बारे में मुझे पता है जिस चीज की तुमें जरूरत है ये चीज में तुमें दे सकता हो एकर इससे इंट्रिक था तुसे उसने घर में इंवाइट कर लिया ड्रिंग ओफर किये, रीड फिर उसे एक एक्विमेंट दिखाता है, कहता है एक फिश फाइंडर है, जिस टुना फिश को तुम हमेशा से ढूंड रहे हो, इसे तुम आसनी से ढूंड सकते हो, हमारे कमपनी के लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है कि तुम उस फिश को ढूंड सिर्फ इस गेम का हिस्सा हो, इस गेम के में रूल हो, यह बात बेकर को ख्लेर नहीं थी, तो रीड उसे समझाता है, यहाँ पर जो भी चल रहा है, यह सब एक गेम है, हम सब एक गेम के अंदर है, इस गेम में छोटे-छोटे हिस्से भी है, जैसे कि डायन की क्याट ढूंड फिशिंग करना, पिछले कुछ दिनों से इसमें डिस्टरबंसिस आ रही है, तुमारा फ्रैंक को मारना यह इस गेम का पार्ट नहीं है, एकॉर्डिंग टू दू रूल्स हम किसी भी आदमी को इस गेम में मार नहीं सकते, रीड को भी एक वेशन आया है, कि क्रिएटर ने उसने फिश सब को चीजें नोटिस करना स्टार्ट किया, आज बेकर जाकर फिश नहीं पकड़ने वाला, तो काड़ी के रेडियो पर भी आया, कि जाओ और फिश पकड़ो, उसे जो भी मेमरीज है, इनको लेकर वो वंडर गयता है, वो कहा से आया, और यहां क्यू है, यह स बस्ते से भटक चुका था, तब ही डायन का बेटा, जो एक अलग टाउन में काम करता है, वो भागते-बागते उसके पास आया, वो कहता है कि आपने मुझे बुलाया था, बै आपके साथ फिशिंग कर सकता हो, बेकर इस पर हसने लग गया, वो कहता है कि जब इस गेम से मै से लिए एक स्टोर में आता है, वो उसके पास एक मैप था, क्या तुम्हें पता है कि हम एक्जैक्ट लिका है, योनर कहती कि कुछ भी फरग नहीं पड़ता, योनर किस तरह से बात करती है, इसके थौट कैसे है, इस सब को लेकर बेकर उससे क्वेशन पुछता है, डोनर सी पात वो बार में आ गया, वो बहुत ज़्यादा ड्रंक होना चाहता था, बार डेंडर उसे बोचता है, क्या तुम आज फिशिंग नहीं जाने वाले, उसने कहा कि जाओ और फिशिंग करो, किसी भी टूरिस्ट को मत लेकर जाओ, वो हमेशा डिस्टप करते रहते, बार डे वज़े से आज वो फिशिंग पर नहीं जा सकता, बेकर गेम के ओपोजिट करना जाता है, फ्रैंक को मारने के लिए वो अपने बोट तक पहुच गया, वहावर उसका फ्रेंड ड्यूक है, ड्यूक उससे कहता है, मैंने तुमारे लिए जो सही था, वो ही आज किया है, उसन उनने मुझे प्रामिस किया था, एक फिश लाकर दोगे, फ्रैंक बहुत ही इकोईस्टिक है, तो डिसाइड करता है, इंजोर होने की बावजूद, वो फिशिंग पर जाने वाला है, बेकर नारास था, तो सी के पास आकर ड्रंग हो गया, बेकर के पास रीड आया, बेकर उ इस्प्रेशन चेंज हो गया, तो रिड ने उसे बुचा, क्या तुम्हें पता है, क्या हमें किसने बनाया है, एक एक लड़का है, जो हमेशा अपने रूम में एक गेम क्रेट करता रहता है, उसके स्टेफ फादर हमेशा उसकी मदर को मारते रहते हैं, इनी आवाजों से ब अगर हमारा क्रेटर ही जाता है, यह फ्राइंक मर जाया, तो मैं वही करना चाहिए, वो से बता देता है, यह कैरन ने फ्राइंक को मना लिया है, वो दोनों तुमारे बोर्ट पर तुमारा वेट कर रहे हैं, बेकर ड्रंग था, पर फिर भी जल्दी से बोर्ट पर पहुच जाता है, बेकर और कैरन दोनों फ्राइंक को बोर्ट में बिठा कर सी में लेकर गए, यह उसे मारने वाले थे, तब बोर्ट में से डायन का बेटा बाहर निकला, उसने बेकर से कहा, कि आपने मुझसे कहा था, कि मैं आपका गूड लख हो, इसी वज़े से मैं आपके साथ गया, गेम में यह जो सब रेजिस्टन्स आ रहे है, यह रिप्रेजेंट करते हैं, रिएटर पैट्रिक की इनर कंफ्लीट, वो अपने स्टेप डायट को मारने वाला है, पर वो डरता है, क्या सही, क्या गलत, इन सब चीजों को लेकर वो सोचता रहता है, इसी वज़े से उ इनके हुक्स में अटक गया, यह वही बड़ा फिश था, जो हमेशा से बेकर ढूनना चाहता था, इसे कंट्रोल करना बहुत ही हार्ट है, फ्रैंक तो फिशिंग करने के लिए आया था, बेश का रोड बेकर उसके हाद में दे देता है, फिश बहुत ही स्ट्रॉंग है, तो कोई भी लीगल ट्रबल नहीं होगा, इसके पैरलल में, रियल वर्ल्ड में हम देखते है, पैट्रिक जाकर अपने स्टेप डायड को मार डालता है, फिर पुलीस को बलाया गया, पैट्रिक की मदर ने का, मेरा हजबन मुझे मार रहा था, पैट्रिक मुझे बचाने के पैट्रिक में थे, वही पर उनकी डेट हो चुकी थे, उसके बाद उसकी मदर ने वेसे शादी की, उसका हजबन उसे बहुत मारता था, इसी वज़े से पैट्रिक ने उसे मार डाला, मुवी की गेम में हम जो भी सिचुएशन देख रही थी, यह सब पैट्रिक की सिचुए वेसे पैट्रिक का कॉल बेकर को आया, बेकर उसे बात करकर बहुत ही खुश था, पैट्रिक कहता है कि अब मैं गेम में कुछ चेंजिस करूँगा, वे इस तरह से इसे डिसाइन करेगा, कि वो खुद आकर बेकर से मिल सकता है, गेम में चेंजिस हुए और पैट्रिक ने उ कराते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजे बेल नोटिवेशन आइकोन दबना मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नए मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये